कल महागठबंधन की रैली था पटना के गांधी मैदान में। ऐसे में दावा किया गया था कि RJD की तरफ से कि 10 लाख से ज़्यादा लोग भीड़ पहुंचेंगे और एक जो कई जो कल जो एक नया संदेश देखने को मिला कि लालू परिवार के तो पहले ही चार पाँच सदस्य राजनीतिक में थे ही और एक और परिवार का एंट्री हो गया। ऐसे में मेरे साथ बातचीत करने के लिए RJD के ही पूर्व विधान परिषद सदस्य हैं rambali singh chandravanshi, उनसे बात करेंगे। RJD पर शुरू से परिवारवाद का आरोप लगते नजर आया था, अभी एक और परिवार को अपने राजनीतिक में फिर से नए अध्याय में शुरू कर दिया है।
देखिए, परिवारवाद अब बहुत बड़ा फैक्टर राजनीति का नहीं रहा और इससे कोई पार्टियाँ अछूती नहीं है। अब रही डिग्री की बात है तो थोड़ा सा राजद में डिग्री ज़्यादा है और लालू प्रसाद जी इसके उदाहरण हैं, लेकिन दूसरे दलों में भी स्वयं राहुल गांधी जी भी तो कांग्रेस में परिवारवाद के ही उपज हैं। भाजपा में भी आप देखते हैं तो वही स्थितियाँ हैं। तो मिला जुला करके आप देखेंगे तो परिवारवाद से कोई पार्टियाँ उपेक्षित ये अछूता नहीं है।
क्या rohini acharya को राजनीतिक में ये, ये, ये दिन तो ट्विटर पर एक्टिव रहती ही थी, अब राजनीतिक के मंच पर भी अब साझा करने लगी हैं।
अब राजनीतिक परिवार के सदस्य है तो राजनीति तो बचपन से ही देखी है और समझी है, और अगर राजनीति में कल एंट्री हुई तो कोई आश्चर्य का विषय नहीं। इसके पहले भी बहुत लोग उनके टिप्पणी देखते थे ट्विटर में पर या सोशल मीडिया के मार्फत, इसलिए यह भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है।
तो ये कल जो भीड़ जो देखने को मिला, क्या ये वोट बैंक में तब्दील होगा क्या?
देखिए, संख्या के हिसाब से राष्ट्रीय जनता दल या कहिए कि इंडिया महागठबंधन का जो रैली थी वो सफल मानी जाएगी, लेकिन उसको अगर आप विश्लेषण करने की थोड़ी सी अगर कोशिश करेंगे तो जो एक तो कि कई दलों की संख्या थी, लेकिन राष्ट्रीय जनता दल जो सबसे प्रमुख घटक था उसके अगर थोड़ा आप चीर फाड़ करेंगे, विश्लेषण करेंगे तो निश्चित रूप से थोड़ा सा अल्पसंख्यक भाइयों की भागीदारी कम थी, ये कहीं ना कहीं दिख रहा था। दूसरे तरफ आप देखेंगे तो अति पिछड़ा और दलितों की भी संख्या कहीं ना कहीं भागीदारी कम दिख रही थी, और इन्हीं बिंदुओं पर नेताओं के भाषण भी केंद्रित हुए और इन्हीं बिंदुओं पर जो है रिजल्ट भी प्रभावित होगा। तो ये संख्या तो है, लेकिन संख्या में जब तक जोरन नहीं बढ़ेगा तब तक दही नहीं जमेगी और रिजल्ट जो है इन्हीं संख्याओं पर डिपेंड करेगा। इसलिए राष्ट्रीय जनता दल को बहुत अधिक उत्साहित होने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि उन मतों को जोड़ने की ज़रूरत है जिन मतों का कल स्पष्ट रूप से कहीं न कहीं उपेक्षित नज़र आ रहे थे। वैसे मतों को अगर राष्ट्रीय जनता दल या महागठबंधन जुगाड़ करने में कामयाब रहा तो वह कहीं न कहीं सफलता मिलेगी।
ये कहाँ चूक हुआ जो कह रहे हैं कि उनके पास अल्पसंख्यक के नहीं भीड़ था, कल अति पिछड़ा के भीड़ नहीं था, आखिर चूक कहाँ हुआ? शुरू से वो अति पिछड़ा और अल्पसंख्यक को साथ में लेकर चले थे।
ये तो नेतृत्व को बुझा रहा है, नेतृत्व को अगर नहीं बुझाता तो फिर ये सारी बातें लालू जी के भी भाषण में इसी बात पर जोर दी जा रही थी, तेजस्वी जी के भाषण में भी यही बात की जोर थी। तो यह जोर का मतलब ही था कहीं ना कहीं इस कमी को महसूस कर रहे हैं कि आखिर वो लोग नहीं आए। एक तरफ एक जाति विशेष के लोग अति उत्साहित थे और दूसरे तरफ अल्पसंख्यक जो इनका पहले मेन वोट माना जाता था, ज़्यादा से ज़्यादा आबादी अल्पसंख्यकों की थी है Bihar में, फिर भी उतनी बड़ी संख्या में अल्पसंख्यक एग्रेसिव दिखाई नहीं दे रहे थे। तो यह भी एक चिंता का विषय थी राष्ट्रीय जनता दल के लिए। और तीसरी बात मैंने कही कि जो अल्प अति पिछड़े और दलित हैं, जिनकी आबादी लगभग पचास फीसदी से भी ऊपर है, इन वर्गों से भी कार्यकर्ताओं और संख्या में के हिसाब से कमी थी। अगर ये लोग आ जाते तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के जो गठबंधन है एनडीए, उस पर भारी पड़ते। लेकिन आज की स्थिति वह नहीं है, अभी और मेहनत करने की ज़रूरत है राष्ट्रीय जनता दल और इंडिया गठबंधन को।
किनको मेहनत करने की ज़रूरत है? शुरू से lalu prasad yadav कहते हैं कि जन जन का मसीहा और अति पिछड़ा और अल्पसंख्यक की बात करते हैं, सभी लोगों की बात करते थे साथ में।
देखिए, बातों कहने से सिर्फ नहीं होती है, बात को कहीं ना कहीं व्यवहार में लाना पड़ता है। आप कहें कि हम अति पिछड़ों की बात करेंगे और एक्शन में कुछ उल्टा हो, आप कहें कि हम दलितों की बात करते हैं, अल्पसंख्यकों की बात करते हैं और एक्शन में उल्टा हो। आज अल्पसंख्यक के कोटा पर भेज दिए गए संजय यादव जी, जो इनके कभी एडवाइज़र और ये हुआ करते थे, तो क्या इससे अल्पसंख्यकों में संदेश नहीं जाता? इन सब बातों पर इसलिए मैंने कहा कि बोलने से अधिक करने में विश्वास करना चाहिए और जब नेता करनी करता है तो उसका संदेश स्वयं जाता है। लालू प्रसाद पहले के दिनों में किया करते थे, संदेश जाता था, बाद के दिनों में उसमें कमी कर दी, उसका भी संदेश चला गया। इसलिए नेता के भाषण से अधिक उसके करनी पर जोर देना चाहिए और करनी है बेकार निष्फल नहीं जाता है, उसका संदेश देर सवेर जाता ही है और उसके अनुसार पब्लिक अपना मन बनाती है।
अच्छा, आप कहाँ पे देख रहे हैं असहज? आप भी RJD के साथ में थे और आपका एमएलसी का सदस्यता जो था रद्द करवा दिया गया और उसके बाद अब आप आप कहाँ देखते हैं? आप भी उसी से अति, अति पिछड़े से आते हैं।
देखिए, मैं तो टेक्निकली RJD में था और हूँ, लेकिन जिन सवालों को लेकर के हम पिछले आठ वर्षों से आंदोलित हैं, उन सवालों पर राष्ट्रीय जनता दल सरकार के साथ थी। उस समय अगर हमारा आंदोलन था तो उसमें राष्ट्रीय जनता दल को ये नागवार गुजरा। जबकि मैंने पहले से भी माना कि 110 जातियों का लगभग 36 फीसदी आबादी का ये प्रमुख समस्या है, उस पर राष्ट्रीय जनता दल को अपना स्टैंड क्लियर करके और हमारे इस आंदोलन के मुहिम के साथ होना चाहिए था। लेकिन उल्टे राष्ट्रीय जनता दल ने मेरी सदस्यता समाप्त करने के लिए कुत्सित प्रयास किया और अंततोगत्वा हमारी सदस्यता समाप्त हुई। तो हमारी सदस्यता समाप्त हुई अति पिछड़ों के मूल समस्याओं के लिए, यानी 110 जातियों के जो मूल समस्याएं थी कि तेली, तमोली, दांगी को मूल अति पिछड़ा से निकाला जाए, उस पर हुई। तो आप समझ सकते हैं कि राष्ट्रीय जनता दल के दृष्टिकोण क्या है अति पिछड़ों के प्रति।
चलिए, साफ तौर पे थे RJD के पूर्व विधान परिषद सदस्य rambali singh chandravanshi, इनका साफ तौर पे कहना है कि जो कल जो संख्या जो दिखने को मिला सिर्फ एक जाति का संख्या देखने को मिला और अल्पसंख्यक और अति पिछड़ा का कहीं भी भागीदारी और संख्या देखने को नहीं मिला। ऐसे में कहीं ना कहीं कहा जाए तो अभी भी RJD को उस पर काम करने की ज़रूरत है। पटना से सहयोगी हीरालाल के साथ विवेक रंजन, न्यूज़ को पटना।